हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। आज हम रासायनिक विज्ञान का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर, धातु और अधातु का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक सक्रियता श्रेणी अर्थात एक्टिविटी सीरीज, जो आपके एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। इस जो सीरीज दिया है इसको आप किस तरह एक ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे, इसमें आपको समझाया गया है और उस ट्रिक को भी बताया गया है। इस पे किस तरह से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं उन सभी बातों को यहाँ पे आपको बताया गया है। बस आप धैर्यपूर्वक इस वीडियो को दो से चार मिनट देखें, आपको ये सभी जो सक्रियता श्रेणी दिया है ये सभी तत्व आपको इसी वीडियो में याद हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने के दिया है, के का अर्थ होता है पोटेशियम, एन ए का अर्थ होता है सोडियम, सी ए का अर्थ होता है कैल्शियम, एम जी का अर्थ होता है मैग्नीशियम, एल का अर्थ होता है एल्युमिनियम, जेड एन का अर्थ होता है जिंक, एफ ई का अर्थ होता है आयरन और पी बी का अर्थ होता है लेड, एच का अर्थ होता है हाइड्रोजन। और भी तत्व दिए हैं फ्रेंड्स, तो सी यू का अर्थ होता है कॉपर, एच जी का अर्थ होता है पारा, ए जी का अर्थ होता है सिल्वर और ए यू का अर्थ होता है गोल्ड। फ्रेंड्स, आपके सामने जितने भी तत्व यहाँ पे दिए गए हैं ये इसका सक्रियता श्रेणी के घटते क्रम दिया गया है। सबसे अधिक सक्रिय तत्व कौन सा है फ्रेंड्स? ये होता है पोटेशियम। तो आपके ऑब्जेक्टिव में यह क्वेश्चन पूछता है कि सबसे अधिक सक्रिय तत्व कौन सा है, तो उसका आंसर होता है पोटेशियम। ये आपको याद होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसको कैसे याद किया जाता है इसको आपको हम बताते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये होता आपको एक या दो बार मेरे साथ सिर्फ बोलना है। एक या दो बार यदि बोलते हैं और कॉपी पे इसको लिख लेते हैं एक बार, तो ये श्रेणी आपको याद हो जाएगा। और इस पे किस तरह से क्वेश्चन बनता है इसको भी आपको हम बताएंगे। देखिए याद कीजिए, देखिए काना, देखिए ये केस हो गया काना, कहिए काना, काना का मांगे, यानी काना का मांगे, एल्युमिनियम जिंक आयरन मांगे। फ्रेंड्स इतने तक याद रखिए आप, यहाँ तक कि काना का मांगे, एल्युमिनियम जिंक आयरन मांगे। फिर इसके बाद याद रखिए कि पी बी एच जी यानी P B H G C U H G यानी P B H G C U H G A G A U, A G A U. साथ में फ्रेंड्स मेरे एक या दो बार बोलिए, आपको ये सभी सक्रिय सक्रिय जो तत्व होते हैं याद हो जाएंगे आपको कि काना का मांगे, एल्युमिनियम जिंक आयरन मांगे, P B H C U H G A G A U.
तो देखिए फ्रेंड्स, ये आपको एक या दो बार बोले होंगे तो आपको याद हो जाएगा। बस क्या करना है कि आपको इसको कॉपी पे लिखिए और लिखने के बाद एक या दो बार बोल लीजिए कि काना का मांगे एल्युमिनियम जिंक आयरन मांगे, काना का मांगे एल्युमिनियम जिंक आयरन मांगे, P B H C U H G A G A U. बस इस तरह एक दो बार बोलिएगा, आपको ये सभी तत्व इसी में याद हो जाएगा। ये आपका सक्रियता श्रेणी के घटते क्रम में तत्व लिखा गया है। चलिए फ्रेंड्स, इस पे किस तरह से क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछता है वो भी आपको यहाँ पे दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने ये क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे कि आपका क्वेश्चन है कि क्या है कि कॉपर सल्फेट विलयन में डूबी हुई लोहे की कीली पर तांबा जम जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा है कॉपर सल्फेट और यहाँ पे लिखा है लोहा। तो लोहे का अर्थ होता है एफ ई और कॉपर सल्फेट का फार्मूला होता है सी यू एस ओ फोर। देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे देखिए कह रहा है कि क्या है कि कॉपर सल्फेट विलयन में डूबी हुई लोहे की कीली पर तांबा जम जाता है, यानी कॉपर सल्फेट में से कॉपर निकलकर मुक्त होकर आयरन पे यानी कि लोहे की जो कीली उस पर जम जाता है। तो इसका क्या कारण है यही आपको बताना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बस आपको ये लिखना है। देखिए यहाँ पे होता क्या है कि यहाँ पे सी यू को देखिए, यहाँ पे सी यू देखिए और यहाँ पे आयरन को देखिए। तो ये सक्रियता श्रेणी में आयरन जो है मतलब कॉपर से ज़्यादा सक्रिय है। तो ज़्यादा सक्रिय होने के कारण जो आयरन है वो क्या करेगा, कॉपर सल्फेट में से कॉपर को मुक्त करेगा और जैसे ही कॉपर यहाँ से मुक्त होगा यानी कॉपर सल्फेट जो होगा उसमें से कॉपर मुक्त होगा तो आयरन के छड़ पे जाके जम जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये जितना सक्रिय तत्व जितने ऊपर ये सक्रियता श्रेणी में तत्व जितने ऊपर होता है वो उतने अधिक सक्रिय होता है और उसके विलयन में से उस तत्व को मुक्त कर देता है। तो यहाँ से आपको समझ में आ गया होगा। चलिए इसको हम आपके सामने पूरा लिखे हैं, इसको आपको एक बार पढ़ के सुनाते हैं जिससे आपको समझ में आ जाए। तो देखिए आपका क्वेश्चन है कि कॉपर सल्फेट में से आयरन की जो छड़ होती है वो लोहे को क्या कर दे, मतलब कॉपर को मुक्त करेगी और तांबे मतलब तांबा जो होता है उस पर जम जाती है। तो यही आपके सामने लिखा है, ये उत्तर है। इसी तरह लिखना है आपको कि विद्युत रासायनिक श्रेणी में एफ ई जो है यानी एफ ई मतलब आयरन कॉपर से ऊपर स्थित है, अर्थात एफ ई जो होता है यानी आयरन कॉपर से अधिक सक्रियशील धातु है। अधिक क्रियाशील होने के कारण क्या है कि एफ ई जो होता है सी यू एस ओ फोर में से सी यू को विस्थापित कर देता है और सी यू के मुक्त हो जाने के कारण यह लोहे की कीली पर जम जाता है, यानी सी यू को कॉपर सल्फेट में से मुक्त करता है और लोहे की जो छड़ होता है उस पर जाके जम जाता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरह से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछता है कि निम्नलिखित अभिक्रिया संभव है या नहीं है, कारण सहित समझाइए। ये आपके सामने ये क्वेश्चन है और कारण सहित बताना है और इस तरह से क्वेश्चन भी आपको देता है एग्जाम में, आपके बोर्ड एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछता है कि निम्नलिखित अभिक्रिया संभव है या नहीं, कारण सहित समझाइए। तो ये दिया है कि C U plus H two S O four, C U S O four plus H two, ये आपके सामने एक रासायनिक अभिक्रिया दिया है और इसको आपको बताना है कि सही दिया है या नहीं दिया है। तो फ्रेंड्स पहले आपको सक्रियता श्रेणी याद होना चाहिए। तो देखिए आपको यहाँ पे दिखाते हैं कि सी यू जो होता है, सी यू ये दिया हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन से जो है सी यू क्या है, सी यू नीचे है, यानी कि हाइड्रोजन जो होता है कॉपर की अपेक्षा अधिक क्रियाशील है। तो जब अधिक क्रियाशील है तो इसमें देखिए कि कॉपर को दिखा रहा है कि कॉपर जो है हाइड्रोजन को मुक्त कर रहा है, जो कि असंभव है। हाइड्रोजन जो है, ये हाइड्रोजन जो है अधिक, मतलब हाइड्रोजन जो है कॉपर से अधिक क्रियाशील है, इस कारण से कि इस कारण, ये कारण है कि हाइड्रोजन को ये कॉपर जो मुक्त नहीं करेगा, जो कि यहाँ पे मुक्त दिखाया है। तो ये रासायनिक अभिक्रिया क्या है आपका गलत है। क्यों गलत है कि ये रासायनिक जो क्रिया, क्रियाशील जो दिया है क्रियाशीलता, उसमें कॉपर की जो क्रियाशीलता है हाइड्रोजन की क्रियाशीलता से कम है। तो हाइड्रोजन की क्रियाशीलता से कम होने के कारण यह हाइड्रोजन को हाइड्रोजन सल्फेट जो दिया है उसमें से मुक्त नहीं कर सकता है, इसलिए रासायनिक अभिक्रिया क्या है, गलत है। जो यहाँ पे देख लीजिए, एक बार और दिखा देते हैं। हाइड्रोजन क्या है कि कॉपर से अधिक क्रियाशील है, तो कॉपर से अधिक अभिक्रियाशील होने के कारण कॉपर जो होता है हाइड्रोजन को मुक्त नहीं करेगा। यही कारण है कि यह अभिक्रिया जो रासायनिक अभिक्रिया दिया है ये आपका संभव नहीं है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। आपको सर्वप्रथम ये जो रासायनिक अभिक्रिया दिया है, मतलब ये सक्रियता श्रेणी आपको जो यहाँ पे लिखा गया है, इन सभी तत्वों को आपको याद होना चाहिए, तभी आप जो रासायनिक अभिक्रिया दिया रहता है तभी आप पहचान पाएंगे कि कौन सा तत्व मुक्त कर सकता है और कौन सा तत्व उसके यौगिक से मुक्त नहीं कर सकता है। तो फ्रेंड्स इस सभी जो तत्व एक दो बार बोलिएगा और इसको लिख लीजिएगा कि काना का मांगे, एल्युमिनियम जिंक आयरन मांगे, P B H C U H A G A U, इस तरह बोल के एक दो बार लिखिएगा, ये याद हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.